Everyone, welcome to Knowledge IQ. मैं लखन भारद्वाज आपका आपके अपने चैनल knowledge iq में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि पिछले कुछ दिनों से हमारी वित्त मंत्री श्री निर्मला सीतारमण जी द्वारा जो अनाउंसमेंट किए जा रहे हैं, उसके अंतर्गत आज मैं आपके साथ आत्मनिर्भर भारत योजना से related most important question discuss करूंगा, जो आपको आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में हेल्प करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें, जिससे मेरी आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप मुझे facebook और Telegram पर भी फॉलो कर सकते हैं। facebook और Telegram का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। चलिए शुरू करते हैं। The first question is, how many economic relief packages have been announced by Prime Minister Narendra Modi through Self-Reliant India campaign? प्रधानमंत्री narendra modi जी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के माध्यम से कितने आर्थिक राहत पैकेज की घोषणा की? Option A 10 lakh crore, option B 15 lakh crore, option C 20 lakh crore and option D 25 lakh crore. The correct answer is option C 20 lakh crore. प्रधानमंत्री narendra modi जी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के माध्यम से कोरोना वायरस के संकट को कम करने के लिए 20 लाख करोड़ रुपए के राहत पैकेज की घोषणा की। Move on next question. Self reliant India campaign, how much is the economic package equal to GDP of India? Atmanirbhar Bharat Abhiyan के अंतर्गत जो आर्थिक पैकेज की घोषणा की गई वह भारत के जीडीपी के कितने परसेंट के बराबर है? Option A 7%, option B 8%, option C 9% and option D 10%. The correct answer is option D 10%. Atmanirbhar Bharat Yojana के अंतर्गत प्रधानमंत्री narendra modi जी ने एक आर्थिक पैकेज की घोषणा की जो हमारी भारत की जीडीपी के 10% के बराबर है। कोविड नाइन्टीन के संकट के दौरान जो पहले घोषणाओं को जो घोषणा की गई थी उनको सबको मिलाकर 20 लाख करोड़ रुपए की घोषणा की, जो भारत की जीडीपी के 10% के बराबर है। Move on next question.
For financial year 2020 to 21, how much reduction in rates of TDS and TCS? TDS for tax deduction at sources and TCS for tax collected at sources has been announced under Self-Reliant India campaign. वित्त वर्ष 2020 से 21 के लिए स्रोत पर कर कटौती मतलब टीडीएस और स्रोत पर संग्रहित कर मतलब टीसीएस के लिए कितनी कटौती की घोषणा आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत की गई है? Option A 20%, option B 21%, option C 23% and option D 25%. The correct answer is option D 25%. Bharat के निवासियों के लिए जो टीडीएस दर है और जो टीसीएस दर है वो वित्त वित्त वर्ष 2020-21 की शेष अवधि के लिए उसमें 25% की कटौती की गई है। इसका मतलब ये है कि जो वेतन भोगी पहले 100 रुपये अपनी सैलरी में से कटाता था या टीडीएस और टीडीएस में कटा कटाता था, उसको अब मात्र 75 रुपये ही देने होंगे, जिससे उसे 25% का लाभ मिलेगा। Move on next question. How many rupees special liquidity scheme has been announced by the government of India for NBFC, HFC and MFI? आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत जो आर्थिक पैकेज की घोषणा की है उसमें सरकार द्वारा NBFC mean non banking financial corporation, HFC housing finance corporation and MFI mutual fund institution, इन तीनों के लिए कितने रुपए की आर्थिक पैकेज की घोषणा आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत की गई है? Option A 20,000 crore, option B 25,000 crore, option C 30,000 crore and option D 35,000 crore. The correct answer is option C 30,000 crore. सरकार ने आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत एनबीएफसी, एचएफसी और एमएफआई को 30,000 करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता दी है। मतलब सरकार द्वारा आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत एनबीएफसी, एचएफसी और एमएफआई को आरबीआई के द्वारा 30,000 करोड़ रुपए की ऋण की सहायता दी जाएगी। Move on next question.
How much liquidity will be infused by the Power Finance Corporation and Rural Electrification Corporation for Discoms under Self-Reliant India campaign? Atmanirbhar Bharat योजना के अंतर्गत पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन, मतलब जो हमारी बिजली कंपनियां हैं जैसे रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन, तो इस अभियान के तहत discom, discom means distribution company, तो उनके लिए आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत कितने आर्थिक पैकेज की घोषणा की है? Option A 70,000 crore, option B 78,000 crore, option C 85,000 crore and option D 90,000 crore. तो इसका करेक्ट आंसर है option D 90,000 crore. Power finance corporation और रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन जो बिजली कंपनियां हैं उनको डिस्कॉम के लिए दो समान किस्तों में 90,000 करोड़ रुपए की सहायता दी जाएगी, जिससे वो अपने बकाया का भुगतान कर सकेंगे तथा कोरोना संकट के दौरान जो उनके नुकसान हुए हैं उनकी भरपाई की जा सकेगी। Move on next question. How much statutory PF contribution of both employer and employee is reduced under the Atmanirbhar Bharat Abhiyan? Atmanirbhar Bharat Abhiyan के अंतर्गत जो ईपीएफ होता है, जो एम्प्लॉय, एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर दोनों, अ, दोनों समान रूप में कंट्रीब्यूशन करते हैं, और वह सरकार ने कुछ रियायत दी है। सरकार द्वारा पिछले 3 महीने, मतलब जब से, अ, कोरोना संकट का लॉकडाउन हुआ है, उसमें मार्च, अप्रैल, मई, इन तीनों महीनों में सरकार द्वारा एम्प्लॉयर जो नौकरी देता है और एम्प्लॉय जो नौकरी करता है, उन दोनों का शेयर सरकार द्वारा दिया गया और इसको आगे 3 महीने के लिए और बढ़ा दिया गया है। मतलब अब मई, जून, वो सॉरी, जून, जुलाई और अगस्त में भी सरकार द्वारा भुगतान किया जाएगा और इसको कुछ चेंज कर दिया गया है। इसको रिड्यूस करके जो चेंज किया गया है उसके ऑप्शन है option A 9%, option B 10%, option C 11% and option D 12%। The correct answer is option B 10%। पहले ये जो ईपीएफ कंट्रीब्यूशन होता था ये ट्वेल्व ट्वेल्व परसेंट का होता था, 12% का होता था, जिसको घटा के सरकार ने 10% कर दिया है। मतलब अगले 3 महीने के लिए 10-10% सरकार द्वारा कंट्रीब्यूशन दिया जाएगा। Move on next question.
What are the pillars of self reliant India movement? Atmanirbhar Bharat Yojana के कितने पिलर्स हैं? पिलर्स मतलब स्तंभ। आत्मनिर्भर भारत योजना को कितने पिलर्स को मिलाकर बनाया गया है? इसके ऑप्शन है option A infrastructure, option B economy, option C demography, option D system and option E demand, और last option option F all of the above. तो इसका करेक्ट आंसर है option F all of the above. मतलब इन पांचों को मिलाकर आत्मनिर्भर भारत योजना का निर्माण किया गया है, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर, इकोनॉमी, अर्थ, हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो, डेमोग्राफी, जनसांख्यिकी, सिस्टम और डिमांड। डिमांड में सप्लाई आती है, जो हमारे जो माल की सप्लाई होती है उस वो। तो इन पांचों को मिलाकर आत्मनिर्भर भारत योजना का निर्माण किया गया है। Move on next question. How much emergency working capital facility for business including MSME is announced? Atmanirbhar Bharat Yojana के अंतर्गत एमएसएमई को बिजनेस, जो बिजनेस करते हैं उनके लिए कितने आर्थिक पैकेज की घोषणा की है? मतलब सरकार द्वारा एमएसएमई को कितने रुपए के आर्थिक पैकेज की घोषणा की है जिससे वो जो बिजनेस करते हैं उनको लोन दे सके। तो इसके करेक्ट, इसके जो ऑप्शन हैं वो हैं 2 lakh crore, option B 3 lakh crore, option C 4 lakh crore and option D none of the above. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 3 लाख करोड़। मतलब आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत 3 लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज की सहायता एमएसएमई को दी जा, जा, जा सकेगी, जिससे एमएसएमई बिजनेस करने के लिए बड़ी आसानी से लोन दे सके। ये लोन बिना किसी गारंटी के दिया जाएगा और इसकी अवधि 4 साल होगी। इसमें पहले वर्ष में कोई भी मूलधन नहीं वसूला जाएगा। Move on next question. For up to how many rupees will there be in no global tenders for government tenders? इसका मतलब ये है कि जो हमारे गारमेंट सेक्टर हैं उनमें सरकारी टेंडर्स होते हैं, तो कितने रुपए तक के टेंडर्स को ग्लोबल टेंडर्स नहीं माना जाएगा। तो इसके ऑप्शन हैं option A 100 crore, option B 150 crore, option C 200 crore and option D 250 crore. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 200 करोड़। मतलब 200 करोड़ रुपए तक के सरकारी टेंडर को अब ग्लोबल टेंडर नहीं माना जाएगा। ये सब हमारे गारमेंट सेक्टर के अंतर्गत आते हैं। Move on next question.
How many rupees special liquidity scheme has been announced by the government for Matsya Sampada Yojana? इसका मतलब ये है कि मत्स्य संपदा योजना मतलब जो मत्स्य पालन करते हैं उनके लिए सरकार ने आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत कितने आर्थिक पैकेज की घोषणा की है। इसके ऑप्शन है 50,000 crore, option B 20,000 crore, option C 30,000 crore and option D 40,000 crore. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 20,000 करोड़। मतलब मत्स्य पालन के लिए हमारी जो योजना है मत्स्य संपदा योजना, उसके लिए सरकार द्वारा आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत 20,000 करोड़ रुपए के आर्थिक सहायता दी जाएगी। Move on next question. How many rupees fund has been announced under animal husbandry infrastructure for dairy infrastructure and cattle feed infrastructure? इसका मतलब ये है कि जो पशुपालन करते हैं और जो दूध उत्पादन करते हैं उनके लिए सरकार द्वारा आत्मनिर्भर भारत योजना के अंतर्गत कितने आर्थिक पैकेज की घोषणा की है। इसके ऑप्शन है option A 25,000 crore, option B 50,000 crore, option C 30,000 crore and option D 40,000 crore. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 15,000 करोड़। मतलब 15,000 करोड़ रुपए के आर्थिक सहायता पशुपालन और दूध उत्पादन के क्षेत्र में दी जाएगी। मतलब 15,000 करोड़ रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। आज के लिए इतना ही। वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ये भी बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। कमेंट बॉक्स में सजेस्ट करें जिससे मुझे आने वाले वीडियोस में कुछ सहायता मिले और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जैसा कि मोदी जी ने कहा है, जान है तो जहान है। एक बार फिर से मुस्कुराएगा इंडिया। घर पर रहें, सुरक्षित रहें। स्टे होम, स्टे सेफ। जय हिंद, जय भारत। वीडियो पर कमेंट करना ना भूलें।